नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel GK Pathshala में। दोस्तों, इससे पहले हमने बात करी थी पॉलिटिकल कल्चर, राजनीतिक संस्कृति और राजनीतिक संस्कृति के प्रकार उसके बारे में। आज एक छोटा सा जो टॉपिक बच गया था इसमें, जो राजनीतिक संस्कृति के प्रतिमान है, पैटर्न्स, उसके बारे में बात करेंगे। बिल्कुल छोटा सा है, तीन पैटर्न बताए गए हैं इसमें, तीन परिवर्ते, और बताएँ किसने है? आमंड ने। आमंड ने राजनीतिक संस्कृति के तीन परिवर्ते बताए हैं। तो जिसमें सबसे पहला आता है ज्ञानात्मक अभिमुखीकरण। अभिमुख का मतलब वही है झुकाव, और ज्ञानात्मक मतलब नॉलेजफुल, ठीक है, नॉलेजेबल, ज्ञान का जो, ज्ञान से जो झुकाव आएगा उसके बारे में ये परिवर्तन है राजनीतिक संस्कृति का। तो यह अभिमुखीकरण व्यक्ति को निजी हितों के माध्यम से, देखो सबसे पहली बात तो आ रही है इसमें निजी हित के माध्यम से राजनीतिक क्रियाओं में भाग लेने के लिए, जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज होती है उनमें भाग लेने के लिए तैयार करता है। सबसे पहली बात तो है निजी हित। तो निजी हित से आप ये समझते हो, जैसे वोट चुनाव का समय आता है तब एक आदमी है वो सारी पार्टियों से भोजन, पानी, पैसा, दारू सब कुछ लेता है। ये तो उसका क्या है, निजी हित है। कोई भी उसके पास ये आता है कि भाई हमारी पार्टी को वोट देना है, तो वो ये कहता है हाँ ठीक है आपकी कोई वोट देंगे। यानी वो किस चीज़ से प्रेरित हो रहा है, उसका निजी हित है। चाहे वो वोट किसी को ही दे, वो उसकी बात की इच्छा है, लेकिन निजी हित से क्या हो रहा है, वो प्रेरित हो रहा है कि भाई भाई किसी का खाया है तो वोट तो देकर आएंगे ही। एक तो ये तो हो गया निजी हित। इसके अलावा जैसे मान लो टीचर्स हैं, टीचर्स क्या करते हैं, टीचर्स चाहे और ले लो कोई जिनकी चुनावी प्रक्रिया में ड्यूटी लगी हो, तो वो जो अपना मत है ना वो डायरेक्ट किसको दे देते हैं, जो विधायक या खड़ा हुआ है ना चुनाव में, जो चुनाव में खड़ा हुआ व्यक्ति है उसको डायरेक्ट दे देते हैं कि भाई जब ये जीत जाएगा तो हम क्या करेंगे, इसके पीछे पड़ के कोई ट्रांसफ़र है चाहे कुछ और है कि उस समय उसको याद दिलाएंगे कि हमने तुम्हारे काम आए थे और वोट तुम्हें दिया था। तो बाई हैंड देकर आते हैं अपना जो चुनाव उस उन्हीं को कि भाई आप अपने हिसाब से भर लेना। तो इस प्रकार से भी क्या है, निजी हित है ये तो एक तो, तो ये तो परिवर्तित नहीं करता है क्योंकि ये तो शिक्षित हैं सारे, लेकिन निजी हित है वो भी एक तो क्या है प्रभावित करता है इसको। दूसरी चीज आती है इसमें, व्यक्ति राजनीतिक वस्तुओं, राजनीतिक पदों और राजनीतिक मुद्दों के बारे में कितनी जानकारी रखता है। भाई कितने तो पद हैं, क्या पुरस्कार हैं, किसको मंत्री बनाएंगे, किसको नहीं बनाएंगे, क्या अभी किसकी सरकार आएगी, किसकी नहीं आएगी, ये सारी जो चीज़ें हैं ना, मतलब जो राजनीतिक मुद्दों के बारे में इसको जानकारी है कितनी, ये भी क्या है राजनीतिक व्यवहार को प्रभावित करते हैं। तो ये तो है ज्ञानात्मक अभिमुखीकरण। दूसरी चीज आती है भावात्मक अभिमुखीकरण।
कि व्यक्ति की वे भावनाएँ जिनके कारण वे राजनीतिक व्यवस्था से लगाव या अलगाव, पसंद या नापसंद व्यक्त करते हैं। देखो, राजनीतिक व्यवस्था से लगाव की बात करें तो आजकल की जो पीढ़ियाँ हैं, जैसे एक तो हो गई युवा पीढ़ी, क्योंकि हमेशा तीन पीढ़ियाँ चल रही है, सेकंड और ये फर्स्ट, जो बड़े बूढ़े बुजुर्ग हैं, ठीक है, वो क्या है, इस चीज़ में ज़्यादा लगाव नहीं रखते। वो यही कहते हैं कि भाई हाँ, अरे अपने घर पे कोई आटे की बोरी थोड़ी डाल रहा है, तो उनका लगाव तो नहीं है, क्या है, अलगाव है। पसंद और नापसंद, ये चीज़ें भी क्या है, वे राजनीतिक व्यवस्था के प्रति कैसा भाव रखते हैं, ये भी उनके राजनीतिक व्यवहार को क्या करता है, प्रभावित करता है। अगर व्यक्ति पसंद करता है राजनीतिक व्यवस्था को, उससे लगाव रहता है, ठीक है, तो वो इसमें क्या होगा, ज़्यादा इन्वॉल्व होगा। और अगर इसके प्रति अलगाव रखता है, नापसंद करता है, तो वो जो राजनीतिक व्यवस्था है उसके प्रति क्या रहेगा, अप्रभावित, उसको कोई मतलब नहीं रहेगा। तो ये चीज़ें हैं ज्ञानात्मक अभिमुखीकरण, भावात्मक अभिमुखीकरण, और तीसरी चीज़ आती है मूल्यांकनात्मक अभिमुखीकरण। तो मूल्यांकन का मतलब यही है, एक तरह से टेस्ट, यानी जो राजनीतिक व्यवस्था है उस जो नियम या कानून, देखो तीन चीज़ें हमने पहले भी कई बार इनका जिक्र आ चुका है कि जो डेविड ईस्टन का मॉडल था, जैसे ये तीन चीज़ें आती हैं, तो यहाँ आती है मांग, मांग आने के बाद इनपुट, तो कंप्यूटर में नहीं होता इनपुट आउटपुट, इनपुट प्रोसेसिंग फिर आउटपुट, तो इनपुट से फिर क्या है, यहाँ प्रोसेसिंग होगी, तो पॉलिटिकल सिस्टम है वहाँ प्रोसेस होंगी, जो मांग है उसके बारे में विचार विमर्श किया जाएगा, और जो आउटपुट क्या निकलेगा फिर इसका आउटपुट निकलेगा कि नियम बनेगा या फिर कोई कानून बनकर क्या है वो बाहर आएगा। तो जनता क्या करेगी इसके प्रति, भाई जो व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था है, पॉलिटिकल सिस्टम है, उसने जो नियम और कानून बनाया है, ठीक है, उसके जो ऊपर टिप्पणियां आती है वो सारी चीजें क्या है, मूल्यांकन है। टिप्पणियों का मतलब है कि लोग अपनी पसंद और नापसंद व्यक्त करते हैं कि कोई कानून बनाया है तो उसके ऊपर अपनी पसंद और नापसंद व्यक्त करते हैं, वही क्या एक तरह से मूल्यांकन है। जैसे जब राजनीतिक व्यवस्था के लोग राजनीतिक व्यवस्था द्वारा किए गए कार्यों के बारे में अपनी पसंद, रुचि व लगाव के आधार पर व्यवस्था के कार्यों को सही या गलत ठहराने का प्रयास करते हैं तो इसे मूल्यांकनात्मक अभिमुखीकरण कहते हैं। जैसे भूमि अधिग्रहण कानून आया था, कई बार बात चल चुकी है इसकी। तो लोगों ने क्या ज़बरदस्त इसका विरोध किया, यानी उसको गलत ठहराया। और तीन तलाक आया बिल, तो कईयों ने तो उसका विरोध किया, भाई पुरुष समाज है उसने विरोध किया, और जो महिला समाज है उन्होंने क्या बताया, सही बताया। तो जो राजनीतिक व्यवस्था जो कार्य करती है, कार्य करने के बाद जो राजनीतिक व्यवस्था के लोग हैं, अब व्यवस्था के लोग कौन है, हम ही तो हैं सारे, हम पॉलिटिकल सिस्टम का एक हिस्सा हैं। तो हम क्या करते हैं, जो कानून गवर्नमेंट बनाती है, चाहे अब जैसे आरक्षण है, अभी दस परसेंट आरक्षण का मुद्दा बस आर्थिक आधार पर जो दिया गया था दस परसेंट आरक्षण, तो उसके बारे में भी क्या है, कई लोग उसको क्या है सही ठहरा रहे हैं, कई उसको क्या ठहरा रहे हैं, गलत ठहरा रहे हैं। एक तो ये हो गया गलत तो इसलिए ठहरा रहे हैं कि प्रतिभाओं के पास मौका क्या हो गया, कम हो गया। जो प्रतिभा है उनके पास फिर क्या है, जैसे पचास परसेंट था, दस परसेंट साठ परसेंट हो गया, अभी उनके पास तो स्थान क्या और भी कम रह गए। तो ये गलत कई क्या ठहरा रहे हैं, सही ठहरा रहे हैं कि भाई जो जनरल कास्ट है उसमें भी क्या गरीब हो सकते हैं, ऐसे कोई वो जरूरी थोड़ी कि भाई अमीर ही होंगे, तो कई इसको सही भी ठहरा रहे हैं। तो जो राजनीतिक व्यवस्था नियम और कानून बनाती है उनके प्रति सही या गलत ठहराएगा वही क्या है, मूल्यांकनात्मक अभिमुखीकरण है। तो दोस्तों ये छोटा सा ही पार्ट था, इसका बच गया था एक ज्ञानात्मक अभिमुखीकरण, आमंड ने बताए थे तीन, फिर है भावात्मक अभिमुखीकरण और मूल्यांकनात्मक अभिमुखीकरण। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि जो लेटेस्ट वीडियोज़ हैं उनका आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।